आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नीट यूजी के अंतर्गत कौन कौन से कोर्सेज आते हैं, एमबीबीएस और बीडीएस के अलावा भी और किन कोर्सेज में नीट के आधार पर एडमिशन मिलता है, इन सब के बारे में जानेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। नीट में रैंक के आधार पर कोर्सेज में एडमिशन मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं एमबीबीएस की। एमबीबीएस का फुल फॉर्म होता है bachelor of medicine and bachelor of surgery. इस कोर्स का ड्यूरेशन साढ़े पाँच साल का होता है। सेकंड हम बात करते हैं बीडीएस की। इसका फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी। इसकी ड्यूरेशन पाँच साल होती है। नेक्स्ट है बीएएमएस, जिसका फुल फॉर्म होता है bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. इसकी भी ड्यूरेशन साढ़े पाँच साल होती है। नेक्स्ट बात करते हैं बीएचएमएस। इसका full form bachelor of homeopathic medicine and surgery होता है। इसकी भी ड्यूरेशन साढ़े पाँच साल होती है। बीयूएमएस, इसका full form bachelor of Unani medicine and surgery होता है। ये भी साढ़े पाँच साल का कोर्स है। बीएसएमएस, इसका full form bachelor of Siddha medicine and surgery होता है। बीवाईएनएस, इसका full form bachelor of naturopathy and yogic science होता है। इसका ड्यूरेशन भी साढ़े पाँच साल होता है। बीवीएससी, इसका full form bachelor of veterinary science होता है। ये कोर्स भी साढ़े पाँच साल का होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.